Hello friends, welcome to this lecture. इस वीडियो में हम WordPress इंस्टॉल करेंगे। हमने नेम सर्वर ऐड करके अपडेट किए हैं। नेम सर्वर को अपडेट होने में 24 आवर्स लगेंगे। तब तक हम WordPress इंस्टॉल कर सकते हैं। तो यहाँ हम WordPress इंस्टॉल करना देखेंगे। WordPress इंस्टॉल करने के लिए सी पैनल में जाना पड़ता है। आप जो भी आपने Hosting खरीदा है, वो Hosting कंपनी से जो ईमेल आया है, वहाँ सी पैनल का लिंक होगा, उस पर क्लिक करके आप सी पैनल में जाइए। या आपका जो Hosting जो भी आपने ख़रीदा है, आपका जो Hosting का अकाउंट है, वो अकाउंट को आप ओपन करेंगे तो भी उसमें यहाँ सी पैनल लॉगिन ऐसा ऑप्शन होगा। तो आप यहाँ सी पैनल लॉगिन पे यहाँ क्लिक करें। सी पैनल ओपन हो गया है। यहाँ WordPress इंस्टॉल कैसे करना वो हम देखेंगे। WordPress इंस्टॉल करने के लिए यहाँ आप नीचे जाइए और यहाँ जो सॉफ्टवेयर है वहाँ ये Softaculous ऐप इंस्टॉलर है। Softaculous Apps Installer पे क्लिक करें। वहाँ क्लिक करके Softaculous में आ जाएंगे। वहाँ जे ये एट WordPress A two optimise है, पर हमें WordPress जो सिंगल है वो इंस्टॉल करना है। तो यहाँ साइड में यहाँ ये सर्च लिखा है, सर्च पे आप क्लिक करें और यहाँ WordPress लिखें। जैसे कि ए टू Hosting में चार अलग अलग प्रकार के WordPress इंस्टॉल करने के ऑप्शन है। हमें सिर्फ WordPress इंस्टॉल करना है, तो ये जो WordPress लिखा है वो WordPress पे क्लिक करें। ये WordPress ऐसे खुल जाएगा और यहाँ मैसेज आ जाएगा कि इसके लिए आपको स्पेस कितना चाहिए, 49.51 MB चाहिए। और यहाँ इंस्टॉल नाउ लिखा है, वो इंस्टॉल नाउ पे क्लिक करें तो WordPress इंस्टॉल स्टार्ट होगा। सबसे पहले वो आपको पूछता है कि इंस्टॉलेशन URL, यहाँ प्रोटोकॉल कौन सा चाहिए। यहाँ चार प्रोटोकॉल होंगे, उसमें आप जो HTTPS जो है वो क्लिक करें। आपका जो डोमेन है वो डोमेन यहाँ से सिलेक्ट करें। आपने जो डोमेन जो नेम सर्वर चेंज किए हैं तो वो यहाँ आ ही जाएगा। जैसे कि यहाँ मुझे online pro academy dot com जो है उसमें मुझे वेबसाइट बनानी है, तो मैं online pro academy dot com जो डोमेन है वो मैं सिलेक्ट करता हूँ।
यहाँ इन डायरेक्टरी जो लिखा है वहाँ कुछ भी लिखे मत, वो स्पेस जो है खाली रहने दीजिए। नीचे यहाँ साइट सेटिंग में साइट नेम माई ब्लॉग की जगह आप कुछ और लिख सकते हैं। साइट डिस्क्रिप्शन में यहाँ माई WordPress ब्लॉग की जगह कुछ भी लिख सकते हैं। ये हम बाद में भी कर सकते हैं, तो अभी मैं कुछ नहीं करता हूँ। यहाँ एडमिन अकाउंट ये इम्पोर्टेंट है। एडमिन अकाउंट में admin user name, admin password, admin email, ये डिटेल आपको यहाँ प्रोवाइड करानी है। ये डिटेल आपका WordPress का जो डैशबोर्ड बनेगा वो डैशबोर्ड को एक्सेस करने के लिए यहाँ आप जो यूज़र नेम, पासवर्ड और ईमेल आईडी जो आप यहाँ लिखते हो वही क्रेडेंशियल, वही यूज़र नेम पासवर्ड से आप WordPress डैशबोर्ड को भी एक्सेस कर सकते हो। तो मैंने आपको पहले ही कहा था कि आप साइड में लिख के भी रखें और यूज़र नेम, पासवर्ड, ईमेल जो है वो करेक्ट यहाँ लिखें, पासवर्ड स्ट्रॉन्ग रखें। तो इस तरह यूज़र नेम, पासवर्ड और एडमिन ईमेल जो आपका जीमेल वाला जो ईमेल आईडी है वही रखें, जीमेल वाला एडमिन ईमेल। आगे जाइए, सिलेक्ट लैंग्वेज इंग्लिश ही रखिए। यहाँ प्लगइन्स वगैरह है, कुछ प्लगइन्स है पर हमें वो कोई भी प्लगइन नहीं चाहिए अभी। यहाँ एडवांस जो ऑप्शन है वहाँ आप क्लिक करें। यहाँ आपको सिर्फ ये जो ऑटो अपग्रेड है, आपको WordPress अपग्रेड करना हो, ऑटोमेटिक अपग्रेड करना हो तो आप यहाँ से upgrade to any latest version पे आप क्लिक करें तो ऑटोमेटिक WordPress अपग्रेड होता रहेगा। Auto upgrade WordPress plugin, plugin को आप ऑटोमेटिक अपग्रेड कराना चाहते हो तो आप यहाँ क्लिक करें, वो ऑटोमेटिक अब अपग्रेड हो जाएंगे। आपको अंदर डैशबोर्ड में जाके बार-बार प्लगइन अपग्रेड करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ ऑटो अपग्रेड WordPress थीम लिखा है, पर थीम को हम अभी यहाँ नहीं करते हैं। बैकअप लोकेशन जो है रहने दीजिए। ऑटोमेटेड बैकअप, बैकअप आपको लेना है वन से मंथ, वन से वीक, जो भी है आप ले लीजिए। यहाँ रोटेशन वन बराबर ओके ठीक है। Email installation detail to installation की डिटेल वगैरह यहाँ मिल जाएगी। इतना करके आप जस्ट इंस्टॉल पे क्लिक करें। इंस्टॉल पे क्लिक करेंगे तो just within a few second, 20 या 30 सेकेंड के आसपास में WordPress आपका इंस्टॉल हो जाएगा। ये देखिए, ये आ गया है, congratulation the software was install successfully. और यहाँ ये जो लिखा है एच टी टी पी एस, ये आपका यू आर एल है, वेबसाइट का यू आर एल ये है मेन। और एडमिनिस्ट्रेटिव यू आर एल जो लिखा है ये आप सब कॉपी करिए, कॉपी करके वर्ड फाइल में आप पेस्ट करके रखिए। ये जो लिखा है एडमिनिस्ट्रेटिव यू आर एल, मतलब ये आपका WordPress जो है उसका डैशबोर्ड है। ये online pro academy dot com W P hyphen admin, ये आपका WordPress जो WordPress का जो डैशबोर्ड है उसका यूआरएल है। तो आपका WordPress इंस्टॉल हो गया है और वो देखना हो तो आप जस्ट यहाँ इतना लिखें, online pro academy dot com W P dash admin, इतना लिख के आप एंटर दें। फ्रेंड्स, मैंने यूज़र नेम और पासवर्ड सही लिख दिया है। यूज़र नेम और पासवर्ड पूछा, वो मैंने सही लिख दिया। तो ये जो स्टार्ट हो गया है वो WordPress डैशबोर्ड है। हमारी जो ये वेबसाइट है ऑनलाइन प्रो एकेडमी, जो हम बनाने जा रहे हैं online pro academy dot com, उसका ये डैशबोर्ड है। हमने हमारी website online pro academy dot com के लिए जो नेम सर्वर है वो चेंज कर दिए और उसके बाद WordPress भी इंस्टॉल कर दिया है। नेम सर्वर चेंज करने के 24 घंटे बाद जब हम इंटरनेट पर लाइव देखते हैं तो हमारी वेबसाइट इंटरनेट पर लाइव हो चुकी है। हमारी वेबसाइट का ये जो नाम है online pro academy dot com, इसके आगे आप जो ये, ये जो देख रहे हैं ये लॉक का साइन है। ये जो लॉक का साइन है वो है SSL Certificate. आप लॉक के साइन पे क्लिक करोगे, यहाँ लिखा आता है कनेक्शन इज सिक्योर। ये एक सिक्योरिटी सर्टिफिकेट होता है कि हमारी साइट सेफ है। अगर आपकी साइट पे ये लॉक का साइन नहीं है, लॉक का साइन हो मतलब हमारी वेबसाइट के नाम के आगे यहाँ ये एच टी टी पी एस लिखा आता है, ये SSL Certificate की वजह से। अगर ये नहीं है, लॉक का साइन नहीं है, तो यहाँ नॉट सिक्योर लिखा हुआ आएगा, आएगा। और अगर ऐसा है तो आप अपना जो होस्टिंग प्रोवाइडर है उनकी वेबसाइट पे लाइव चैट वगैरह भी होती है, उनसे डायरेक्ट कांटेक्ट करें तो वो लोग तुरंत ही SSL Certificate इंस्टॉल कर देंगे और आपका ये लॉक का साइन आ जाएगा। हम खुद भी करना चाहे तो कर सकते हैं, पर मैं रेकमेंड करूंगा कि होस्टिंग प्रोवाइडर से ही कहे तो वो लोग तुरंत ही SSL Certificate इंस्टॉल कर देंगे। Okay friends.